हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको सफ़ेद बालों को जड़ से काला बनाने का और बालों को लंबा घना करने का एक बहुत ही असरदार घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से कम उम्र में सफ़ेद हुए बाल फिर से काले हो जाएंगे। साथ ही अगर आपके बाल टूटते झड़ते हैं तो ये बालों को जड़ से मजबूत बनाएगा और आपके बाल लंबे, घने और काले हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन यानी घंटी को जरूर क्लिक कर लें। मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आप जब तक बेल बटन को ऑन नहीं करेंगे आप मेरे नए वीडियोज को नहीं देख पाएंगे, इसलिए आपको बेल बटन जरूर क्लिक करना है मेरे नए वीडियोज का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके बाल कम उम्र में ही सफेद हो जाते हैं या बाल बहुत जल्दी टूटने झड़ने लगते हैं या बालों की ग्रोथ नहीं होती है, लेकिन ये नुस्खा बहुत ज्यादा कारगर है सफेद बालों को फिर से काला बनाने के लिए और बालों को लंबा और घना करने के लिए। इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा मेथी दाना। आपको मेथी दाना लेना है और इसे रात को पानी में भिगो देना है। रात को भिगोने के बाद सुबह आपको इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। यहाँ मैंने पहले से मेथी दाना का पेस्ट तैयार करके रखा हुआ है। आपको ये पेस्ट लेना है, अपने बालों के हिसाब से आपको ये पेस्ट लेना है। ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होता है बालों को काला करने में, घना बनाने में। ये हमारे बालों की जड़ों को मजबूत करता है, जिससे हमारे बाल लंबे हो जाते हैं और काफी मजबूत हो जाते हैं, जिससे बालों का टूटना झड़ना बंद हो जाता है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है नारियल का तेल। इस तरह से आपको इसमें एक चम्मच नारियल का तेल मिक्स करना है। नारियल का तेल भी हमारे बालों को घना बनाता है और काला बनाता है। अब इसमें आपको बादाम का तेल मिक्स कर लेना है एक चम्मच। बादाम में भरपूर मात्रा में विटामिन ई पाया जाता है, जो हमारे बालों की ग्रोथ को तेज करता है और हमारे बालों की जड़ों को पोषण देता है, जिससे हमारे बाल मजबूत होते हैं और बालों का टूटना झड़ना बंद हो जाता है। ये नुस्खा बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है सफेद बालों को काला करने में, साथ ही बालों की ग्रोथ को तेज करने में। इन सारी चीजों को आपको अच्छी तरह से मिक्स करके और इसे आपको अपने बालों की जड़ों में लगाना है। अच्छी तरह से इसे चार से पाँच मिनट तक मसाज करनी है। फिर इसे अपने पूरे बालों में लगा लें और आधे घंटे के लिए लगा करके छोड़ दें। फिर आप इसे धो लें, आप शैम्पू कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है सफ़ेद बालों को जड़ से काला बनाने के लिए और बालों को लंबा और घना बनाने के लिए। इसका इस्तेमाल आप हफ्ते में दो से तीन बार जरूर करें। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।